आवाज़ की दुनिया के दोस्तों, सत्संग के फूल। कविता अच्छा लगे सब्सक्राइब करें, आपकी मेहरबानी होगी। हरे हरे। मनुष्य के जीवन में दुख, अभाव और नीरसता के दर्शन होना बड़ा ही शुभ लक्षण है, क्योंकि इनसे परित्राण पाने की सजगता आती, आते ही जीवन के मंगलमय विधान से संत समागम एवं सत्संग अप्रयास ही उपलब्ध होता है। मैंने संतवाणी में ऐसा सुना है और अपने जीवन में अनुभव किया है। सुख दुख का चक्कर चलता ही रहता है। उनके थपेड़े खाकर अधीर हुआ व्यक्ति अपने लिए आश्रय खोजता है। संसार के संबंधियों में माता पिता, पति और पुत्र निकटतम संबंधी माने जाते हैं। इनकी असमर्थता अथवा इनके अभाव में अनाथपन की पीड़ा से पीड़ित व्यक्ति सत्संग के प्रकाश में अपने परम आश्रय का परिचय पाकर सदा सदा के लिए सनाथ हो जाता है। मित्रों, साधना अरे अरे के क्रम में अपने ही विकारों का नाश करने की चेष्टा में साधक जब हारने लगता है, तब करुणामय की करुणा का दरवाजा खुलता है। बिना पुकारे भी वे अलख अगोचर अदृश्य रूप से तत्काल ही साधक को उबार लेते हैं। ये जीवन का मंगलमय विधान है। श्री स्वामी जी महाराज का अनुभूत सत्य है। इसका चमत्कार मैंने अनुभव किया है। इससे साधक को परम लाभ होता है। मेरे प्रभु में मेरे अत्यंत निकट है और बिना पुकारे भी गाढ़े संकट से उबार लेते हैं। मित्रों, इसका प्रत्यक्ष प्रमाण पाकर असमर्थ से असमर्थ साधक भी आश्वस्त हो जाता है। हरे हरे। आप देखिए, सत्य के पंथ में पराजय भी विजय है, बहुत बड़ी बात है। अपने दोषों को मिटाने में अपना बल काम नहीं करता है तो असमर्थता की वेदना से अहम का अभिमान गलता है। अहम शून्य होते ही अपने में विद्यमान सत्य अभिव्यक्ति होता है। साधक अपनी साधना में बहुत आगे बढ़ जाता है और उसे अभिमान भी नहीं होता कि मैंने अपने को निर्दोष बना लिया। कैसी अनुपम करुणा है। साधक को पवित्र भी बना दिया और पवित्र होने के अभिमान से भी बचा लिया। इस प्रकार अहम शून्यता में सत्य की अभिव्यक्ति की रसमयी अनुभूतियों से अभिभूत होने क्षण अनमोल हैं। ऐसे एक एक क्षण पर अनेकों वर्षों के जप तप के फल न्योछावर किए जा सकते हैं। ये सब संत समागम में मुझे मिला है। आवाज़ की दुनिया के दोस्तों, धन्य है संत और धन्य उनका समागम जो मानव जीवन को धन्य धन्य कर देता है। जिन संत प्रवर की शरण में बैठकर चरण धूलि के स्पर्श से मेरा जीवन मिट्टी से सोना बन गया, उनके श्री चरणों में बारंबार प्रणाम करके वाणी को विराम देती हूँ। अब शांत हो जाइए। हरे हरे। जय श्री कृष्णा, राधे राधे। सत्संग प्रेमी माताओं, बहनों और भाइयों, हम सब लोग जीवन की चर्चा कर रहे हैं। मनुष्य के जीवन में संसार से भी संबंध है और संसार के मालिक भगवान से भी संबंध है। अनुभवी संत ने हमें ये सलाह दी कि संसार से संबंध मानना भी साधन है और संसार से संबंध तोड़ना भी साधन है। सामान्य धारणा ऐसी होती है कि जो लोग आध्यात्मिक चिंतन में लग जाते हैं अथवा आंतरिक विकास में लग जाते हैं, वे संसार के काम के नहीं रहते। लेकिन बात ऐसी नहीं है। सच्ची बात यह है कि जो संसार के माने हुए संबंधों को ठीक तरह से निभा नहीं लेता, उससे संसार छोड़ा भी नहीं जाता। इसलिए महाराज जी ने कहा कि संसार से संबंध मानना भी साधन है और संसार से संबंध तोड़ना भी साधन है। आवाज़ की दुनिया के दोस्तों, संसार से संबंध मानना साधन कैसे बन सकता है? इस प्रकार साधन बन सकता है कि हम लोग शरीरधारी हैं, शरीर को लेकर संसार में ही रहना है तो महल छोड़कर झोंपड़ी में घुस जाओ तो कोई बात नहीं, और झोंपड़ी से निकलकर वृक्ष के नीचे बैठ जाओ तो कोई बात नहीं, और वहाँ से उठकर पहाड़ की गुफा में घुस जाओ तो कोई बात नहीं। जैसे महल संसार है, वैसे ही झोंपड़ी संसार है, वैसे ही वृक्ष की छाया भी संसार है और पहाड़ की गुफा भी संसार है। शरीर को लेकर संसार के बाहर हम नहीं जा सकते। भौगोलिक और वैज्ञानिक अध्ययनों के आधार पर आप लोग इन सब बातों को जानते ही हैं कि मृत्यु भवन पृथ्वी एवं कर्म लोक, इसके ऊपर दो सौ मील की ऊंचाई पर निकल जाओ हरे हरे तो प्राण वायु का अभाव हो जाता है, वहाँ शरीर को रखना मुश्किल हो जाता है। अर्थ क्या है? जिन प्राकृतिक तथ्यों को सहायता से शरीर बनता है, उन्हीं प्राकृतिक सीमाओं को भीतर वह शरीर रह सकता है। स्वामी जी महाराज ने ये कहा कि अपने कल्याण के लिए संसार को छोड़कर भागने की आवश्यकता नहीं है मित्रों, क्योंकि तुम भाग ही नहीं सकते, जाओगे कहाँ? शरीर और संसार का अविच्छिन्न संबंध है, संसार से संबंध मानना साधक कैसे बन सकता है? इस संबंध में उन्होंने कहा कि भोग दृष्टि छोड़ दो और भौतिक दृष्टि ग्रहण करो। जो लोग भौतिकवादी तथ्यों को स्वीकार करना पसंद करें, उन्हें सोचना चाहिए कि सारा संसार एक इकाई है, एक ही धरती पर सबको आश्रय मिला है, एक ही आकाश के नीचे सबको अवकाश मिलता है, एक ही प्राणवायु से सबको श्वास मिलती है, एक ही सूर्य से सबको प्रकाश और ताप मिलता है। इस दृष्टि से सचमुच अगर आप भौतिक दर्शन का अनुसरण करें तो आपको जगत के नाते सभी को अपना मानना चाहिए। ठीक ही है कि जगत के नाते सभी अपने हैं, क्योंकि व्यक्तिगत शरीर पर आपका अपना कोई अधिकार नहीं है। जैसे आप श्रोता होकर बैठे हैं और मैं बोलने का कार्य कर रही हूँ, लेकिन मेरे और आपके बीच में ध्वनि की लहरियाँ हैं। ये ध्वनि की लहरें यहाँ से निकली हुई ध्वनि को ले जाकर आपके सुनने के यंत्र तक पहुँचाने वाली प्राकृतिक शक्ति है। यदि ये शक्ति बीच में काम न करे तो क्या बोलना और सुनना संभव होगा? नहीं होगा। तभी यह अभिमान गलत है कि प्रकृति की सहायता के बिना हम बोल सकते हैं और सुन सकते हैं। भौतिक दर्शन का अर्थ ये होता है कि जिन भाई बहनों को जगत को सत्य कहकर स्वीकार करना हो, उसी की सत्ता को लेकर आगे बढ़ना हो, उनको जगत के नाते सभी शरीरधारियों को अपना मानना चाहिए। ये दर्शन नहीं है कि अपने सुख के लिए अन्य प्राणधारियों की परवाह न की जाए अथवा व्यक्तिगत एक शरीर की रक्षा के लिए अन्य प्राणियों के साथ हिंसात्मक व्यवहार किया जाए। हरे हरे। जय श्री कृष्णा। राधे राधे। आवाज़ की दुनिया के दोस्त सब्सक्राइब करें, आपसे मेरी गुजारिश है।